हेलो फ्रेंड्स, आज हम बहुत ही टेस्टी और यम्मी वाला Bubbly Chocolate Cake बनाएंगे और वो भी सिर्फ पंद्रह मिनट में। और ये जो Bubbly Chocolate Cake बनाएंगे वो सिर्फ चार इंग्रेडिएंट से बनाएंगे। बहुत ही आसान तरीका है। सिर्फ पंद्रह रुपये के parle-g बिस्किट से आज हम ये बनाएंगे। तो आज की रेसिपी शुरू करें उससे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर क्लिक कर लीजिए ताकि आने वाली सारी नई रेसिपी की नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। डेढ़ सौ ग्राम मैंने डार्क चॉकलेट ली है और डेढ़ सौ ग्राम मिल्क चॉकलेट लेनी है। अब इस तरीके से एक बर्तन में पानी गर्म रखेंगे और उसके ऊपर चॉकलेट का इस तरीके से बर्तन रख के चॉकलेट को पिघलने देंगे। चॉकलेट को आप माइक्रोवेव में भी गर्म कर सकते हैं, पर माइक्रोवेव में कर रहे हैं तो बीस बीस सेकंड करके गर्म करिए। इस तरीके से चॉकलेट पिघल जाए। अब हम parle-g बिस्किट ले लेते हैं, उसके टुकड़े करने हैं। मैंने यहाँ पे इस तरीके के दस दस रुपये वाले जो पैकेट आते हैं उसमें से डेढ़ पैकेट parle-g बिस्किट के लिए है। अगर आप पाँच रुपये वाले छोटे पैकेट ले रहे हैं तो आपको तीन पैकेट लेने हैं। अब इसके इस तरीके से टुकड़े कर लेंगे। अब parle-g के सारे टुकड़ों को मिक्सी जार में लेके इसका एकदम बारीक पाउडर बना देना है। आपको ज़रूरत लगे तो एक बार इसे छान लीजिएगा। देखिए इस तरीके का बारीक पाउडर बना के अब इसे एक बाउल में लेके हमने जो डार्क चॉकलेट गर्म की थी ना, वो इसमें ढाई चम्मच जितनी डाल देनी है। जो बाकी बच जाएगी डार्क चॉकलेट उसका हम बाद में इस्तेमाल करेंगे। अब इसे अच्छे से पहले तो मिक्स कर लेंगे। बिस्किट और मेल्ट की हुई चॉकलेट मिक्स हो जाए उसके बाद इसमें थोड़ा सा दूध डालेंगे। दूध ज़रूरत के हिसाब से ही डालिए। दो बड़े चम्मच दूध में से पहले मैंने एक चम्मच दूध इस्तेमाल किया है और इस तरीके का आटे जैसा गूँथ लेना है। ऐसा डो तैयार करने के लिए मुझे एक चम्मच दूध की ही ज़रूरत पड़ी है। अब इसमें से छोटी-छोटी गोलियां बना लेंगे। सारी गोली एक साइज़ की नहीं बनानी है, कुछ बड़ी और कुछ छोटी, इस तरीके से सारी गोलियां बना के तैयार कर लेंगे। अब इसे पाँच मिनट के लिए फ्रीज़ में रखेंगे ताकि ये थोड़ी सेट हो जाए। ये केक बनाने के लिए जो ओ एच पी सीट आती है, ट्रांसपेरेंट सीट, मैंने उसका इस्तेमाल किया है। आपको ये कोई भी स्टेशनरी शॉप पे मिल जाएगी। अगर ये नहीं है तो आप कोई जाड़ी पॉलीथीन आती है उस पर भी तेल लगा के ये बना सकते हैं। इसके चारों कोनों पे इस तरीके से सेलो टेप लगा लेंगे ताकि हमको Bubble Cake बनाने में आसानी रहे। मिल्क चॉकलेट को भी सेम मेथड से मैंने पिघाल दिया है। इसमें जो डार्क चॉकलेट थोड़ी बची हुई थी उसको भी मिक्स कर लेंगे। चॉकलेट आपने जितनी अच्छे से पिघाली होगी और जितनी पतली होगी ना, उतनी ही आपकी जो Bubble Cake है वो एकदम अच्छी और फिनिशिंग वाली बनेगी। अब ट्रांसपेरेंट सीट के ऊपर पहले तो थोड़ी चॉकलेट स्प्रेड कर देंगे। बाहर जैसा लुक देने के लिए बिल्कुल बाहर मिलता है चॉकलेट बार, बस उसी शेप में इसे स्प्रेड कर लेना है। अब हमने जो चॉकलेट बॉल बनाए थे वो भी ठंडे हो गए हैं, वो इसके ऊपर इस तरीके से जमा लेंगे।
जहाँ थोड़ी जगह बचेगी वहाँ पे हम छोटा चॉकलेट बॉल इस तरीके से रख देंगे। ऐसे छोटे और बड़े चॉकलेट बॉल रख के एक जैसा शेप दे देंगे। अब जो बाकी की चॉकलेट बची है मेल्ट की हुई, उसमें हम इसे ज़्यादा लिक्विडी बनाने के लिए एक टेबलस्पून जितना रिफाइंड ऑयल डालेंगे। यहाँ पे आप रिफाइंड ऑयल की जगह पे बटर भी डाल सकते हैं। ऐसा करने से इसकी कंसिस्टेंसी है वो एकदम पतली हो जाएगी और जिससे आपका जो ये Bubble Cake है उसका लुक और फिनिशिंग बहुत अच्छा आएगा। सारे चॉकलेट बॉल के ऊपर फैलाते हुए इस तरीके से चॉकलेट डालनी है। अब इसे कवर भी कर लेंगे चारों ओर से। पूरे में चॉकलेट फैला देने के बाद इसे थोड़ा सा थपथपा देंगे ताकि बबल के बीच में भी अच्छे से चॉकलेट लग जाए। अब आजू बाजू की बॉर्डर से अच्छे से स्पैचुला से ये जो एक्स्ट्रा चॉकलेट है वो निकाल देनी है। स्पैचुला की जगह पे आप बटर नाइफ है तो चम्मच की उल्टी साइड का भी यूज़ कर सकते हैं। एक्स्ट्रा चॉकलेट निकालने के बाद एक वेस्ट कपड़े या तो फिर किचन पेपर से इसे साफ़ कर लेंगे। अब इस बबल Chocolate Cake को थोड़ी देर के लिए फ्रीज़ में ठंडा होने के लिए रख देंगे। एक्स्ट्रा चॉकलेट बॉल और चॉकलेट बच गई है उसको हम फेंकेंगे नहीं, उसका भी इस्तेमाल करेंगे। देखिए इस तरीके से चॉकलेट में कवर करके सारे चॉकलेट बॉल को इस तरीके से प्लेट में रख देंगे और इसे भी 10 मिनट के लिए ठंडा होने देंगे। 15-20 मिनट के बाद इसे फ्रीज़ में से निकालेंगे और एक पतली सी नाइफ से इसे जो ट्रांसपेरेंट सीट थी उससे अलग कर लेंगे। बहुत ही आसानी से ये अलग भी हो जाता है और बहुत ही यम्मी लगता है। आपने देखा ना कि सिर्फ पंद्रह रुपये के बिस्किट से कितना जल्दी ये केक तैयार हो जाता है। अब इसका अंदर का टेक्सचर भी देख लेते हैं। वाह, कितना यम्मी लग रहा है ना। अंदर से एकदम चॉकलेटी बॉल और ऊपर से एकदम मिल्की चॉकलेट का टेक्सचर। पीछे रक्षाबंधन आ रहे हैं तो आपको किसी को गिफ्ट करना हो तो आप ये बहुत ही झटपट बना के गिफ्ट कर सकते हैं। एक्स्ट्रा जो चॉकलेट बॉल बचे थे ना, देखिए वो भी तैयार हो गए हैं। टेस्ट में भी ये बहुत ही यम्मी लग रहा है। ये Chocolate Bubble Cake की रेसिपी एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर ये रेसिपी आपको पसंद आए तो लाइक करके शेयर करना मत भूलेगा और चैनल को मेरी अब तक सब्सक्राइब ना किया हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा।